राजी सभा में अपोजीशन लीड़ा मलीकरजुन खडगे ने लगतार दूसरे दिन संसद वाके अपने चैंबर में अपोजीशन सांसदों की एमर्जवेंसी बैठक बुलाई इसमें 16 पार्टियों के नेता शामिल हुए बैठक में चालू बजट इजलास के दौरान अपोजीशन दलों के बीच रणनीती बनाने पर चर्चा हुई अडानी पर हिंटन बर्ग रिपोर्ट को लेकर संसद में जमकर हंगामा हुआ इस मामले पर चर्चा की मांग को लेकर लोकसभा और राजसभा के कई सदस्यों ने इस्थगन नोटिस दिया जोसे स्पीकर ने खारिच कर दिया इसे लेकर अपोजीशन दलों ने खूब हंगामा किया इस बीच कॉंग्रेस ने छे फरवरी को मुलक भर के सभी जिलों में LIC और SBI के दफ्तरों के सामने मुझाहिरा करने का फैसला किया है अडानी ग्रूप के मुद्दे को लेकर आमाद्मी पार्टी सांसर संजर सिंग ने एक बार फिर से मरकजी सरकार पर निशान असाता है उन्होंने कहा है कि ये सिर्फ अडानी का प्रस्टचार नहीं मोदी सरकार का प्रस्टचार है 267 का नोटिस मैंने आज भी दिया है कल भी दिया था और हमारी एक ही दिमांड है कि इस पे जेपीसी बने सुप्रिम कोर्ट मॉनिटर टाइम बाउंड इंक्वाइरी हो इसकी ये अकेले अडानी का प्रस्टचार नहीं है ये नरेंद्र मोदी सरकार का प्रस्टचार है नरेंद्र मोदी का सम्रक्षण है अडानी को नरेंद्र मोदी जी की पूरी पैरवी सारी कमपनियों के लिए रहती है कि भई इसी को में चाहिए इसी को करजा मिलना चाहिए, इसी को सिमेंट मिलना चाहिए, इसी को कोईला मिलना चाहिए, इसी को रेल मिलना चाहिए, एरपोर्ट मिलना चाहिए, पोर्ट मिलना चाहिए, कौन दे रहा है, मोदी जी दे रहा है, किसका काला धन है, भारत के प्रधान मंत्री अगर सामने नही चुप हैं, खामोस हैं, मोदी जी का काला धन लगा हुआ है विदेसों से आ रहा है हिंदुस्तान में, क्यों नहीं बोल रहे हैं, अडानी की कमpani में लाखों करोर रूपै विदेसों से फर्जी कमपनिया बनाके किसका पैसा लाये गा हैं, भारत के प्रधान मंत्री सवालों के घेरे में है और सवाल का जवाब देने से बच नहीं सकते इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि इस पे बिलकुल विलम नहीं करना चाहिए पारलमेंट में इसके बारे में चर्चा कराईए और JPC आप सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड ताइम बॉन्ड इंक्वारी इस पे होनी चाहिए देश के लाखों करोनों लोग आच चिंतित हैं जिनका पैसा LIC में लगा हुआ है जिनका पैसा SBI में जमा है देश की सबसे बड़ी संस्थाएं ये दोनों संस्थाएं जिसमें करोनों लोगों का लगवग लगवग अस्थी करोन लोगों का पैसा जमा है किसी न किसी रूप पर तो ये संस्थाएं गड़ डूब जाएंगी तो जनता डूब जाएगी और जनता डूब रही है इससे लाबा पासपोर्ट भी जप्त करने के लिए तो चिठी लिखा है हमने भाई नरेंद्र मोदी जी चिडिया उड़ योजना चलाते हैं कभी उन्होंने का ललित मोदी उड़ कभी का निरो मोदी उड़ कभी का मेउल चोकसी उड़ कभी का विजय माले उड़ कभी का नितिन संदेशरा उड़ कल को चिडिया उड़ योजना के तरफ ये गौतम अड़ानी उड़ हो गया तो क्या हो गया इस देश का ये अकेले अदानी का भरस्थाचार नहीं है ये भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी का भरस्थाचार है भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उसको LIC और SBI से लाखों करोन के कर्द दिलवाए मरकजी वजी प्रलाज जोशी ने सदन में हुए हंगामे को लेकर अपोजीशन पर इशाना साधते हुए कहा कि अपोजीशन के पास चर्चा के लिए कोई मुद्दा नहीं है सुप्रीम कोट ने 2002 की गुजरात दंगो से मुतालिक बीबीसी डॉक्यमेंटरी को सेंसर करने से रोकने के लिए मरकजी सरकार को ओर्डर देने की मांग वाली अर्जी पर मरकज को नोटिस जारी किया सुप्रीम कोट ने मरकज से तीन हफतों में जवाब मांगा है सुप्रीम कोट ने मरकज को बीबीसी की इंडिया दा मोधी कुईशन को ब्लॉक करने के अपने फैसले से मुतालिक रिकॉर्ड पेश करने के लिए कहा है इस मामले पर सुनवाई अब अप्रेल से होगी बढ़ती महंगाए के बीच लोगों को एक और जटका लगा है अमूल ने दूद के दाम तीन रुपे फी लीटर बढ़ा दिये हैं दूद के ये बढ़े हुए दाम आज इसे लागू हो गए हैं अमूल कमपनी ने एक बयान जारी कर इसकी जानकारी दी अमूल फुल क्रीम दूद की कीमत अब 66 रुपे हो गई है वहीं आधा लीटर के लिए 33 रुपे चुकाने होंगे अमूल ताजा का एक किलो का पाकेट 54 रुपे का होगा और आधा लीटर 27 रुपे में मिलेगा भैस का एटू दूद अब 70 परवरी 2022 अमूल गोल्ड 58 रुपे लीटर फरवरी 2023 अमूल गोल्ड 66 रुपे लीटर यही है अच्छे दिन बिहार के मदुबनी जले वाकिय अखलियती अबादी वाले इलाके में बस स्ट्रेंट का इफ्ता किया गया सक्री चौक पर वजीर सनत समीर कुमार महसेट और जिल तो इसी प्रकार सदयक, बिजले, पाणी हरे जगर, कभी मानी मुत्मत्री जी आप देख रहे होंगे, हरे जिले में जा रहे हैं, अपने जिला में जो चैन प्रतिनी जी घंग थे, उसमें MLA MP को बुलाए लिए, और असपस्ट कहा गया कि अपनी बातों को भी समिज्यों प जाते आई, वो नेक्स्ट एकवार में आपको बिल गया होगा, उसी प्रकार हरे जिले में जाते हैं, हम नवारी जिला नवादा के हैं, हम वहां भी थे, लगातार रहे, हमने पाय कि मानी मुत्मत्री जी और जहां जहां हमारे मानी पेश्री जी जाते हैं, यह इसी बात की चर्चा होती है, तो कि आम लोग से मिलने का कार्शक्रम नहीं है, आम लोग से मिलने का कार्शक्रम का मतलब है कि आम मीटिंग हुआ, उसमें लोग आए, उसमें का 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 कार्शक्रम नहीं है, यह जिस रख से यह संबाद चल रहा है, परपस है कि जो सरकार ने काम किया है, उ कुछी की सब इच्छा हो लिए। मैं शक्षी बस अचान के जो की इसके शक्षीव है और ये दुछा जोंग इनकों में जेख रही हुए। इनकों में बहुत थिया। लगपट सो लग के बाद आपके साथ सालों से यह लोग अगतार में भड कर रहा हुए। शक्षी बस अचान को बहुत मुश्क्यक्व है। लेकिन आपके हैं। कि उससके जो करनेपे ऐसे ऑसे बहुत भरत करेंगाँ अगवाद करना है। कि वीगिनां। करनें फिरॉलिंग ऩाम करनें। यहां के जनता शारेशंचर के सुदा देने के लिए करके अस्तल हमने कंप्लीट करके पब्लिक शेवा के लिए हम किये हैं वाकी सारे लोगों का सयोग हमको चाहिए कि हमारे इस्टैन में यात्री लोग जो भी आवे हर तरह का सुदा रहागा कि दो महिला और दो पुरूस चार है तीन पेशत खाना है दो चापती जल है तो मुसाफिर सेट की लंबाई लगभग तीस से उपर होगा पूरे में चमुत्रा बना हुआ है बीजेपी लीडर और जारखंड अखलियती कमिश्वन के साबिक चेर्मेन कमाल खान ने रियासत की हिमन सोरेन हुकूमत को सक्त तनकीत का निशान बनाया है तेहजीब टीवी से खास बाद चीट में उन्होंने कहा है कि रियासती हुकूमत अब तक हर मोर्चे पर नाकाम साबित हुई है जारखंड के अखलियतों को ये बात समझनी चाहिए कि भाजपा की सरकार अच्छी थी कि महा गठवन्धन की जारखंड में सरकार अच्छी जबके भारतिय जनता पार्टी के दर पैदा करके महा गटवन्देन के लोग जारखंड में सरकार बने हेमन सुरेन वजीर आला बने लेकिन अखलियतों के मसला का कोई भी मामला हल नहीं कर पाए जिसका ये तीन साल के सासन काल में हेमन सुरेन का जिन्दा मिसाल अभी तक अख अखलियती कमीशन बनने से जार घंड के घरीब गुरबा हजारों लोगों का अभी तक वहबूद्गी और तरक्की और छोटा-छोटा जो मसला था जो कमीशन के यहां से हल हो जाते थे वो नहीं हल हो पर रहे है जिधर तिधर भटक रहे हैं ना अभी तक वक बोड का गठन हुआ है जिसके लेकर अखलियतों के मसला बोड का जो मसला है वाफ बोड का बहुत सा प्रेंडिंग पड़ा हुआ है ना अल्प संक्रक वीत विकास निगम का तस्कील है तो जो भाजपा का धर पैदा करना और एक मुस्त भोट महा गठवंधन के लोग धार घंड में लेकर अखलियतों का सोसन करने का काम जारखंड में यह महा गठवंधन की सरकार कर दी है वो पूरी तरह से यह सरकार माकाम है तो योग गुरू बाबराम देव ने इसलाम और मुसलमानों को लेकर एक बार फिर से मुतनाजब बयान दिये हैं आईए आपको सुनवाते हैं क्या कु मुसलमान से पूछो थारो धरम की का है वो कहें कि बस पांच वार नमाज बढ़ो फिर जो मनमा वो करो चे हिंदू की छोरियों में ठाके लाओ जो भी पाप करने करो वो इसलाम का मतलब नमाज समझते हैं गणे पाप करते हैं हमारे बहुत से मुस्लिपाई लेकिन नमाज जरूर पढ़े मेरे बिटा और उनका स्वर्ग का मतलब है तकने के उपर पैजामा पहनो मुझ कटवा लो तोपी पहन लो ऐसा कोई कुरान कहता है या ऐसा इसलाम कहता मैं नहीं कह रहे हूं लेकिन आइसा ही कर रहे हूं कि बस खिर तमारी जन्नत में जगे पकी और जन्नत आइस जन्नत तो जहनों से भी बेकार है लेकिन फिर भी लो मुझ कटवारे सिर्पर टोपी रख रहे हैं और बस पागश्पन है इसलाम इसलाम महान और सानी डूर्यों को इसलाम में तब्दिल करना लोग इसी चकर में पड़े बें वही बाबा राम देव के इस बयान पर सपा सांसा शफीकुर्रह्मान बर्ख ने सक्त तनकीद का इजहार किया है आई आए आपको सुनवाते हैं क्या कुछ कहा उन्होंने मुस्लिम समाज और इसलाम को लेकर बाबा राम देव ने भड़काओ बयान दिया है और बाबा राम देव को आखिरकार अब कैसा जवाब मिलेगा और जवाब देने के लिए सफीकुर्रह्मान बर्फ साथ मेरे साथ हैं सर एक बात बताईए राम देव जी बोल रहे हैं कर रहे हैं ऐसलम आदि मुसल्मान हैं इसलिम के रहे हैं कुर्ण श Representative कमाने मानने वाले हैं को नशीफ हमारा एक आईन है समझे कानून है जो एक दिया हुआ है उसी पर सारा मुसलमान देव चलता है का अटेक इसलाम पर नहीं करना शाहिए तो क्या आप एक बात बताई है जिस तरीके से उन्होंने ये बयान दिया है तो क्या आप उनके खिलाफ आप कारवाई की मांग कर रहे हैं क्या आप खुद भी एफाईयर कराएंगे हिंदोस्तान खुद ही का जवाब देगा अगर मुसलमान शब्द का आर्थ समझाना हो बाबाराम देव को तो कैसे समझाएंगे इसलाम को तो पूरा एक निजाम है एक कानून है जो सारी दुनिया यही नहीं हिंदोस्तान में नहीं यहां तो लगबग 50 कौर्ड मानता हूं में मुसलमान इस हिंदोस्तान में लेकिन 57 मुलकों में गवर्मेंट है मुसलमानों की तो तीन अरब से कम आदमी मेरे लिन रशहाद है इसल्हीं होगा तो मतलब है कि इसने इसका मानने वाले क्या राम व्याहं ये जो है आपने उन्याम लिया और तो रामदेव जी जी सहें कि亞 लुक्षक धने Call 가장 मतलब नहीं हैं। उन्के मौताज हमारा कानून अलेदा है हमार सोच अलेदा है बाराल उन से हमारा कोई मतलब नहीं इस बात को अटेक करना इसलाम पर अटेक करना जो है यह मुनासिव नहीं है सर नो राजियों में चुनाओ है इस साल अगली साल दो हजार चौविस में लोक सभा का चुनाओ है तो क्या यह माना जाए कि एक हिंदुत की पिछ तयार की जारी है जिसके लिए अब सर्वे सर्वा बना दिया गया है बावा राम देव और धिरेन सात्री जैसे लोगों को कि आप पहले आप इसकी पिछ की तैयारी कीजिए उसके बाद फिर जो मतलब ऐसी पार्टियां हैं उसके बाद वो आएंगी उस पर बैटिंग करेंगी तो क्या यह मान लिया जाए यह 23 और 24 को देखते हुए इस तरीके के बैन बाजी हो रही है तो बैन बाजी इस तरीके से ह जीता जा सकता है और यह सोच बीजेपी की खलत है कि वह इस खिजन के भरम पैदा करके और हालात पैदा करके मतलबी जीतना चाहते हैं इंशालला करारी उन्हार होगी से आप देखेंगे सरकार से मांग कर रहे हैं कि बाबाराम देप के खिलाफ एक्शन लें कारवाई करें तो सरकार देखें कि अगर वो उनके मधभी इतबार से ये मुनासिब नहीं है इस तरीके से किसी के मधभ पर अटेक करना चली वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया तो साफ तोर पर आफ सफीकुर रहमान बर्फ सहाब को सुन रहे हैं जिनका ये कहना है कि इस तरीके की बयान बाजी मुनासिब नहीं है इससे बचना चाहिए पर ये तो बाबा राम देव हैं कहा मानेंगे कैमरा परसंट जसी के साथ मोही शुक्ला तैजीब टीवी दिली बाबाराम देव के इसलाम पर दिये गए बयान पर दारुलूम फरंगी महल के तरजमान सूफिया निज की जाए यकिनी तोर पर धारमिक लोगों का और धर्मसंसत का कतई तोर पर ये मकसद नहीं होता है कि ये किसी के भी मख़ब के खिलाफ या मुसल्मानों के खिलाफ कोई अबहद रडिपड़ी की जाए अगर आपके पास अपने मख़ब की कुछ अच्छी बाते हैं तो आप वो लोगों तक पहुचाने का काम करें बेजा और बिला जरूरत दूसरे मख़ब पर और खास तरफ पर मसल्मानों पर जो टिपड़िया की जारी है और बार बार जो च्छी टाकशी की जारी है ये कतई तोर पर किसी भी सूरत में मनासिब नहीं है जहां तक तो उनको ये खुद ताय करना है कि वो एक धर्मगरू हैं वो एक संत हैं एक वेपारी हैं या एक राजनेता हैं चूंकि जिस सरीके की जबान वो इस्तिमाल करने ये यकीनी तोर पर वो किसी धार्मिक शख्स की या संत और साधू समाच से तालू रखने वाले शख्स की यकीनी तोर पर किसी राजनेताही की जबान हो सकती है और धर्मसंस्त का अगर यही मकस्द है कि वो मसल्मानों और असलाम के खिलाफ शिटाकशी की जाए तो यकीनी तो पर ऐसे धर्मसंसतों पर पाबंदी लगनी चाहिए जहां पर सिर्व नफरत यी बात की जा रही हो